Hello welcome back to the channel. आज हम रिव्यू करने वाले हैं 2022 Kia Sonet. Kia Sonet is a very feature rich car right from the start, और अब यहाँ पे कुछ और फीचर्स ऐड कर दिए गए हैं, safety पे बहुत ज़्यादा काम किया गया है, तो आज उन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। Also today we have the IMT variant. IMT मैं खुद पहली बार चला रहा हूँ, तो आज उसके बारे में भी बात करेंगे कि हाँ वो कैसा परफॉर्म करता है, लेने लायक है कि नहीं, और सोनेट आपको लेना चाहिए कि नहीं। So before we start, special thanks to Khatwani Kia for helping me out. अगर आपको किया का कोई भी प्रोडक्ट देखना है, शोरूम की सारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में है, कॉल करिए, अपनी अपॉइंटमेंट बुक करिए, then go to your showroom and have a look. Let's start with the video. So start करते हैं वॉक राउंड से। सबसे पहले मैं आपको 2022 kia Sonet का प्राइस बता देता हूँ। सो, अब ये स्टार्ट होती है from seven lakh fifteen thousand rupees ex showroom and goes till thirteen lakh sixty nine thousand rupees ex showroom. So इसके अब ये बेस मॉडल से लेकर टॉप एंड वेरिएंट तक के प्राइसेस हैं। Today we have the HTX one litre turbo petrol with IMT। तो ये वाला वेरिएंट है आज अपने पास और ब्लैक कलर में। I am really sorry, हम लोग इसको एकदम मतलब धुलवा के और एकदम तुरंत ही पॉलिश वॉलिश सब करवा के लाए थे, बट देख सकते हो यहाँ पे लाते लाते तक वो उसके पूरे ब्लैक कलर की हालत ख़राब हो गई। अभी सामने से तो फिर भी ठीक है, पीछे से आप लोग अभी देखना तो <laughs> वो एक चीज़ हो गई है, बट ठीक है, कुछ नहीं कर सकते उसके लिए। This is a lesson for you all जो भी ब्लैक कलर लेना चाहता है। अब सबसे पहले आप फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। मेरे हिसाब से this looks absolutely killer. मतलब रात को अगर कभी आप देखो सोनेट आते हुए सामने से, you will surely mistake it for a car which is like way above in terms of segment, because जो इसके DRLs हैं और ये सब है ना, बहुत अच्छे लगते हैं देखने में। और सुबह भी देखो the front look is so bold, so वो मेरे को बहुत सही लगता है। एंड यहाँ पे आपको टाइगर नोज ग्रिल मिल जाती है, इसमें आपको पियानो ब्लैक फिनिश मिल जाता है, यहाँ पे नर्लिंग है, ये आपके DRLs हैं with crown jewel LED headlights, और यहाँ पे आपको प्रोजेक्टर फॉग लैम्प्स मिल जाते हैं। तो ये सब चीज़ें बहुत बढ़िया है। यहाँ पे थोड़ा सा सिल्वर एलिमेंट दिया गया है। So in terms of front look this looks absolutely killer, उसमें तो कोई शक की बात नहीं है। एंड अब मैं आपको इसका इंजन दिखा देता हूँ। यहाँ पे IMT का बैज है। सो, इंजन में आपके पास तीन ऑप्शंस हैं। या <laughs> मैंने कहा था ना तुरंत धुलवा के लाया हूँ मैं। तो इंजन में आपके पास तीन ऑप्शंस हैं। Today we have the one litre turbo petrol, ये 120 PS की आपको पावर देता है, 172 NM का टॉर्क देता है। Then we have a normal petrol engine जो कि प्रोड्यूस करता है 83 PS, तो उसका भी आपके पास ऑप्शन है। Then we have a 1.5 diesel जो कि प्रोड्यूस करता है 100 PS की पावर। तो ये तीन ऑप्शंस हैं आपके पास। बाकी today we have the turbo GDI, तो इसके बारे में आज अपन बात करेंगे। बाकी यहाँ पे कोई भी इंसुलेशन नहीं दी गई है।
New Kia logo and the hood feels like heavy. I am telling you this, मतलब पहले भी मैंने सोनेट का रिव्यू किया है, पहले से अगर मैं कंपेयर करूँ ना थोड़ा सा मेरे को हैवी फील हो रहा है, तो वो एक चीज़ पक्का से यहाँ पे कुछ तो किया गया है। <laughs> ठीक है, अब साइड की तरफ आते हैं तो साइड प्रोफाइल से आप लोग देखिए, मेरे को ना सोनेट का फ्रंट तो बहुत अच्छा लगता है बट रियर उतना अच्छा नहीं लगता है, तो वो मेरा एक पर्सनल ओपिनियन है। और यहाँ पे आपको chrome door handles, O R V Ms with turn signals, tyres के बारे में बात की जाए so on this H T X मतलब आपको एकदम सिमिलर अलॉयज ही मिल रहे हैं जो टॉप एंड वेरिएंट में मिलते हैं। हाँ, जी टी एक्स में अपन को थोड़ा सा वो मतलब रेड इंसर्ट्स और मिल जाते हैं, बाकी this also looks good. And the profile is two one five by sixty R sixteen. और यहाँ पे आप क्लैडिंग एडिंग देख सकते हो, यहाँ पे भी थोड़ा सा सिल्वर एलिमेंट दिया गया है तो वो बढ़िया चीज़ है। यहाँ पे आपको रूफ रेल्स मिल जाते हैं, शार्क फिन एंटेना मिल जाता है। पीछे की तरफ <laughs> मैंने कहा था यार पीछे से बहुत ज़्यादा गंदी हो गई है, तुरंत वॉश कराया था बट स्टिल देखो पूरी हालत ख़राब हो गई इसकी, बट ठीक है कुछ नहीं कर सकते। सबसे पहले अपन इसकी टेल लाइट्स के बारे में बात करते हैं। आपको हार्ट बीट टेल लाइट्स मिलती हैं, तो ये एक मतलब एक तरीके का कंटिन्यूअस फॉर्मेट में दी गई हैं। हाँ, सेंटर का पार्ट उतना नहीं जलता है बट एक तरीके से वो कंटिन्यू देखता है तो वो बढ़िया लगता है। एंड these are LED, यहाँ पे किया का लोगो, सोनेट का logo, turbo G D I, so one litre turbo petrol. And आपको rear camera with rear parking sensors मिल जाते हैं इस वेरिएंट में। और यहाँ पे आपको डिफॉगर भी मिल रहा है, वाइपर नहीं है, वो एक चीज़ मेरे को लगा वाइपर भी देना था, मतलब आज देख के तो लग ही रहा है कि देना था, बट ठीक है। बूट स्पेस के बारे में बात करते हैं। सो यहाँ पे अपन को पार्सल ट्रे मिल जाता है and the boot space is good man. मतलब देखो यहाँ पे ना सच मेरे को कोई कमी अमी फील नहीं हो रही है, boot space is good. Yes थोड़ा सा लोडिंग लिप है बट uh, ज़्यादा दिक्कत आपको नहीं होगी। और एकदम देखो स्क्वायरिश बूट है तो सामान वामान रखने में भी ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे आपको लाइट्स मिल जाती हैं। इसी के नीचे we have the spare wheel, तो इसको उठाने का यहाँ से दिया गया है। एंड स्पेयर व्हील का प्रोफाइल है one ninety five by sixty five R fifteen, so it's a size smaller, वो तो अपन देखते ही आ रहे हैं हर गाड़ी में। कैमरा यहाँ पे और धूल देख रहे हो ना, धूल अच्छी खासी हो चुकी है। अब चलते हैं अपन सेकंड रो की तरफ। सो सेकंड रो में यार एक चीज़ मेरे को बहुत अच्छी लगी कि यहाँ पे ना आपको ब्लाइंड्स दिए जा रहे हैं यार, ये मतलब बहुत काम का फीचर है। मतलब initially you will be like ठीक है यार मैं कुछ लगवा लूँगा, बट इसके साथ जो मज़ा आता है ना that's literally on another level. So इसको लगा लो एंड बहुत अच्छा लगता है। सो एक चीज़ है, दिस इज सॉफ्ट टच. यहाँ पे सिल्वर एलिमेंट्स के आपके window controls, door pockets are decent, we have this dual tone upholstery. So ये फैब्रिक है एंड यहाँ पे साइड में आपको सेमी लेदरेट मिलता है। तो ये लेदरेट है, ये फैब्रिक है, so it's like semi leatherette और ये एक लाइटर कलर में दिया गया है। तो हाँ, मेरे हिसाब से आपको सीट कवर तो लगवाना ही पड़ेगा, दैट्स फॉर श्योर। बाकी आपको दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं, सेंटर में आर्मरेस्ट मिल जाता है, आइसोफिक्स माउंट्स मिल जाते हैं। स्पेस दिखाता हूँ। सो आगे वाली सीट मेरे हाइट के हिसाब से एडजस्टेड है, मेरी हाइट है सिक्स फीट और आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मेरे पास डिसेंट स्पेस है। See, Sonet is not the best in terms of second row leg room. तो यहाँ पे जैसे अगर आपको सेकेंड रो में ज़्यादा लेग रूम चाहिए, you can go for Nexon और X U V three double O, but Sonet में आपको पीछे उतना स्पेस नहीं मिलता है, अंडर थाई सपोर्ट भी उतना ज़्यादा नहीं है, देखो। सो, या वो एक चीज़ है। बाकी रिक्लाइन रिक्लाइन एंगल ठीक है, सीट का कंफर्ट भी अच्छा है और यहाँ पे दो अडल्ट और एक बच्चा तो बैठे आएंगे। यहाँ पे आपको एसी वेंट्स मिल जाते हैं, एक चार्जिंग पॉइंट मिल जाता है और यहाँ पे आप अपना फ़ोन ऑन रख सकते हो। एंड यहाँ पे अपने पास मैगजीन होल्डर भी है सीट में। सो, ये सब चीज़ें बढ़िया हैं। अब चलते हैं आगे की तरफ, बट उससे पहले आप लोग लाइट्स भी देख लो। तो लाइट्स आपको यहाँ पे मिल जाती है। सो स्टार्ट करते हैं इसकी की से। This is the key for Kia Sonet. इसमें आपको lock unlock, boot release and यहाँ से आप कार को स्टार्ट कर सकते हो अगर आप इसको होल्ड करके रखो, because this is the I M T variant ना। तो अगर गाड़ी न्यूट्रल में है you can just start it. तो वो एक अच्छा ऑप्शन आपको यहाँ पे दिया गया है कि अगर आपको रिमोट स्टार्ट करना है तो आप वो कर सकते हो। बहुत से लोगों का रहता है ना कि मतलब मैं कार की तरफ आ रहा हूँ और मेरे को तुरंत निकलना है, तो आप इसी से स्टार्ट करो और बैठते साथ आपका मतलब निकलने का स्टार्ट हो जाएगा। बिकॉज अगर आप अंदर से स्टार्ट करते हो तो पुश बटन में फिर थोड़ा सा टाइम लेता है कि हाँ वो स्टार्ट हो रहा है, ये स्टार्ट हो रहा है, वो पूरा कॉन्फ़िगर कर रहा है, वो सब प्रॉब्लम आपको फेस नहीं होती है। तो वो एक अच्छा फीचर रहता है कि अगर आपको रिमोट स्टार्ट मिल जाता है। यहाँ पे आपको कीलेस एंट्री का रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है एंड यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो दिस इज़ अगेन सिल्वर, ये आपके O R V M controls, window controls. ये देखो यहाँ पे स्टिचिंग कितनी अच्छी दिख रही है। This is soft touch, door pockets are decent, height adjustable driver seat. यहाँ पे आपको engine start stop, traction control, headlight levelling, ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। एंड स्टेयरिंग के बारे में बात करते हैं, लेदर रैप स्टेयरिंग है, न्यू किया का लोगो है, यहाँ पे सोनेट की बैजिंग है, यहाँ पे आपको क्रूज कंट्रोल, यहाँ पे आपके मल्टीमीडिया कंट्रोल्स, यहाँ पे आपका ऑटो हेडलैम्प्स और यहाँ पे आपके रेन सेंसिंग वाइपर्स मिल जाते हैं। तो ये सब चीज़ें बढ़िया हैं। और इसमें भी ये देखो सिल्वर ट्रीटमेंट। सो या मतलब इन टर्म्स ऑफ लुक्स गाड़ी यार बहुत बढ़िया दिखती है, वो तो एक चीज़ है। अब चलते हैं अपन इंटीरियर में। सो, सबसे पहले इसको स्टार्ट कर लेते हैं। सो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में अगर बात की जाए, पहले ना एच टी एक्स में अपन को ये ये वाला जो पार्ट था ना स्क्रीन का 4.2 इंचेस का, ये अपन को ब्लैक एंड वाइट मिलता था, बट नाउ इट्स कलर्ड। पहले ये सिर्फ एच टी एक्स प्लस में आता था, बट अपन को अब ये एच टी एक्स में भी कलरफुल मिल रहा है, तो ये एक चेंज किया गया है। बाकी यहाँ पे अपने पास टैकोमीटर है, यहाँ पे स्पीड और यहाँ पे गियर, और उसके बाद यहाँ से आप इसको टॉगल कर सकते हो। तो आपको अगर लाइट की कुछ सेटिंग करना है वो कर सकते हो, फ्यूल इकोनॉमी, We also have tyre pressure monitoring system which is now standard. It's standard on all the models. So TPMS अब आपको right from the base model मिलने वाला है, जो कि बहुत बढ़िया चीज़ है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाती हैं। बाकी this is in piano black. ये वाला जो सिस्टम है दिस इज़ एट इंचेस, इसके ऊपर अगर आप जाते हो तो टेन पॉइंट टू फाइव इंचेस का मिलता है। बाकी ये भी यार इट्स अ गुड सिस्टम, इसका टच टच रिस्पॉन्स बहुत अच्छा है, तो कोई भी आपको इसमें प्रॉब्लम फेस नहीं होने वाली है and you can easily use it. यहाँ पे आपको क्विक एक्सेस बटन्स मिल जाती हैं एंड इसमें आपको Android Auto and Apple CarPlay भी मिलता है। तो या मेरे हिसाब से this is good enough. And यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल, उसी के नीचे यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस है, यहाँ पे twelve volt USB fast charging, यहाँ पे भी थोड़ा सा स्पेस दिया गया है। आईएमटी गियर बॉक्स, मतलब देखो कोई क्लच कुछ नहीं है। <laughs> सो, मैं भी पहली बार चला रहा हूँ, अभी इसके बारे में अब आपको मैं बताऊँगा। यहाँ पे आपको कप होल्डर्स मिल जाते हैं और यहाँ पे अगर जैसे अगर आपको सेंटर में फ़ोन फंसा के रखना है वो भी कर सकते हो। सो कप होल्डर्स हैं, सेंटर में आर्मरेस्ट है, इसके अंदर भी डिसेंट स्पेस है एंड यहाँ पे आपको ग्लव बॉक्स मिल जाता है जिसके अंदर डिसेंट स्पेस है। मैनुअली डिमिंग IRVM आपको मिलता है एंड यहाँ पे सिर्फ टिकट होल्डर है, लाइट्स, सनग्लास होल्डर एंड इस तरफ आपको सिर्फ एक मिरर मिल जाता है। सो, इतनी इसकी सनरूफ खुलती है। मेरे हिसाब से एच टी एक्स में सनरूफ मिल रही है, ये एक अच्छा फीचर है और एक प्रीमियम फीचर है, तो एक बढ़िया चीज़ है। safety के बारे में बात की जाए तो safety देखिए, safety यहाँ पे बहुत इंप्रूव की गई है। सबसे पहले चार airbag, driver, co driver and side airbags are now standard right from the base model. तो ये एक चीज़ कर दी गई है कि चार एयरबैग्स अब आपको मिलने वाले हैं और ABS with EBD मिलने वाला है। These are things are standard. If you go for the IMT variants और द ऑटोमेटिक वेरिएंट्स, आपको electronic stability control, vehicle stability management, hill assist control, brake assist, ये सारी चीज़ें मिलेंगी। तो या पहले से अपन को चार एयरबैग मिल रहे हैं, जो कि बहुत बढ़िया चीज़ है और यहाँ पे safety पे काम किया गया है। Also the steering, this is only tilt adjustable, telescopic नहीं है ये। सो, अब एक काम करते हैं, इसको चला के देखते हैं कि आईएमटी कैसा है चलने में। Let's go. अगर आपको आईएमटी में कार को स्टार्ट करना है, आपको इसको न्यूट्रल में शिफ्ट करना पड़ेगा। गियर में स्टार्ट नहीं होती है, न्यूट्रल में स्टार्ट होती है। अब जैसी गियर चेंज करने की बारी आती है ना, आप देखो क्लच वच कुछ नहीं है, मेरे को सिर्फ दैट्स इट, एंड क्लच को छोड़ना भी नहीं है। गाड़ी हल्का सा क्रॉल करती है और फिर उसके बाद आप एक्सीलेटर देके गाड़ी को चला सकते हो, तो वो एक बढ़िया चीज़ है।
और यहाँ पे मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा आप लोगों को कि जैसे अगर आप कोई हायर गियर पे चले आते हो, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कि अगर मेरे को यहाँ पे अभी जैसे फर्स्ट गियर में होना चाहिए और अगर मैं इसको थर्ड गियर में डाल दूँ तो गाड़ी अपने आप देखो बंद तो नहीं होती है। ये एक इसका एडवांटेज है कि गाड़ी बंद नहीं होगी आपकी, might be in sixth gear कुछ भी लगा दो, गाड़ी बंद नहीं होगी। बट ये होगा कि वो जैसे अपन क्लच दबा लेते हैं ना, वैसा वाला हो जाता है, तो फिर आप एक्सीलेटर दो ना दो उससे कुछ नहीं होगा, गाड़ी एक तरीके से क्लच दबा लेती है और फिर मूव नहीं करती until unless you put the right gear. तो जैसे सेकंड लगा दूँ, सेकंड में उड़े आएगी, बट अगर मैं यहीं पे फोर्थ लगा दूँ कुछ नहीं होने वाला फिर, तो फिर मेरे को वहाँ पे फर्स्ट गियर लगाना पड़ेगा and then I can move. बाकी <laughs> to be honest it's a weird experience because देखो अगर आप टोटली ऑटोमेटिक की तरफ जाते हो फिर तो ठीक है, बट ये एक तरीके से ना ऑटोमेटिक और मैनुअल के बीच का है। और मेरे हिसाब से ना when ever you use this, जब भी आप गियर स्टिक को यूज़ करते हो ना, एक पैर मेरा क्लच को ढूंढने के लिए निकल ही जाता है, तो वो एक चीज़ है जो थोड़ा सा वियर्ड है। बाकी ठीक है यार, मतलब जैसे अगर आपको थोड़ा सा ये वाला फीलिंग चाहिए और कन्वीनियंस चाहिए, आप नहीं चाहते आपकी गाड़ी कहीं पे भी बंद हो, तो that's really good, you can have I M T, वो एक बढ़िया ऑप्शन है। और जैसे देखो कहीं पे भी स्टॉप हो जाओगे ना, गाड़ी बंद नहीं होगी, तो वो एक एडवांटेज है इस गाड़ी का कि गाड़ी बंद नहीं होती है and you can change gears, तो वो एक बढ़िया चीज़ है। हाँ, एक चीज़ मैं आपको ये बता दूं कि जब आप गियर चेंज करते हो ना, you don't really have to like leave the throttle, आपको थ्रॉटल छोड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप मतलब थ्रॉटल को दबा के भी रखोगे ना तो भी जैसे ही आप गियर चेंज करते हो ना, जैसे ही मतलब हल्का सा उसको टच किया, एक तरीके से जैसे अपन क्लच को एक्टिवेट करते हैं ना, वैसी वाली फीलिंग आती है और फिर गाड़ी गियर चेंज करती है, तो वैसी वाली फीलिंग है। एक तरीके से क्लच ना ऑटोमेटिकली हो रहा है, दैट्स द ओनली थिंग, आपको सिर्फ क्लच का ध्यान नहीं रखना है, बाकी सब कुछ बढ़िया है। तो ये देखो जैसे मैं ये हल्का सा किया ना मैंने आगे, तो वो ऑटोमेटिकली क्लच दब जाता है और एक्चुएटर काम करता है और फिर उसके बाद द गियर इज चेंज्ड। बाकी everything else you know, this 1 litre turbo petrol is a really good engine, so power की यहाँ पे कोई भी कमी नहीं है। Secondly the steering is light, not a lot of feedback, but it's a light unit, practical है, सिटी में अगर आपको चलाना है आपके लिए बहुत अच्छी है। Visibility all around is good, braking is really good. आपको फ्रंट में डिस्क ब्रेक मिलते हैं और पीछे drum brake, so brakes are good, braking के मामले में कोई दिक्कत नहीं है। NVH levels are good specially with this 1 litre, और even if you go with the 1.5 diesel आपको मतलब एनवीएच के मामले में कोई दिक्कत नहीं होगी, NVH levels are really good. तो या मतलब बाकी सब चीज़ें तो आपको पता ही है, मैंने आपको पिछले रिव्यू में बताया था, तो वो सब चीज़ें बढ़िया हैं। माइलेज मैं आपको दिखा देता हूँ इसका। सो 6.6 का भी माइलेज दे रही है ये गाड़ी। देखो it's a brand new vehicle to be honest, तो ज़्यादा माइलेज अभी नहीं देगी, but this 1 litre turbo petrol can easily give you around 8 to 10 in the city and around 14-15 on the highway. तो उतना माइलेज आप पकड़ के चलो तो उतना आपको मिल जाएगा।
सो ये है 2022 kia Sonet. मेरे हिसाब से यार it's a feature rich car. अगर आपको एक feature rich dashing looking car चाहिए ना, मतलब अगर आपके लिए लुक्स इंपॉर्टेंट हैं and if you want a car which looks really good, जो फ्यूचरिस्टिक दिखे, जिसमें आपको बहुत सारे फीचर्स देखने को मिल जाएं, then Sonet is a very good option. The only thing that I find a little bad about this car is the stiff suspension. इसमें सस्पेंशन जो आपको मिलता है इट्स रियली स्टिफ। सो अगर आप कोई मतलब ब्रोकन पैच के ऊपर से जाते हो या फिर पॉटहोल के ऊपर से जाते हो, वहाँ पे आपको वो फील होता है, वहाँ पे उतना ज़्यादा कंफर्ट आपको नहीं मिलता। That's the only thing, but other than that I think it's a very good car, specially for city and specially for someone who wants a good looking car, a futuristic car, a, a feature rich car. And with this IMT, IMT भी मेरे को अच्छा लगा, but I will suggest either go for manual और go for fully automatic, है ना। ये बीच का मेरे को ज़्यादा कुछ समझ नहीं आया, तो वो एक चीज़ है, बट हाँ आपके पास एक ऑप्शन है, if you want you can go for it. So ये था आज का वीडियो 2022 kia Sonet. सो यार thanks for watching guys, I hope you like this video. उसको लाइक कर देना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबा देना एंड कमेंट डाउन बिलो आपको वीडियो कैसा लगा, and see you next video. Bye.